हेलो एवरीवान, वल्कम बैक टू आर चैनल, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये वला नॉन बेंगॉली मराथी ब्राइडल लुक, जी हाँ, पूरा ब्राइडल लुक मैंने आपके ये शूट किया है, मैं उरिसा के राउर के ला में क्लासस करवाती हूँ, त वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करना, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आइब्रोस को ड्रॉ कर जाएगी हूँ, लेकिन इससे पहले फेस को मैंने क्लीन कर लिया था, और क्लीन करने के बाद टोनर एंड मॉस्चुराइजर भी अपलाई कर दिया था, जब तक हम लोग आइब्रोस को ड्रॉ करने के बाद मैं यहाँ पर उसे क्लीन कर रही हूँ, आज पूरा मेक अपलो जरूर देखना एंड तक देखना और मुझे बताना कि आप लोगों कैसा लगा और सारे जो प्रोड़क्ट से मैं बताते जाओंगे कि मैं कौन सा प्रोड़क्ट यूस कर कर यू थे यहां पर मैंने बतात की यूस किया करालों कर शूपर और स्कीन कलर के अप्रोडिंग ही हम लोग करें ल road करेंगी या ड्क करेंगे नहीं स्कीन टोन पर ही मेप करेंगे कि sür tutte मेख करेंगे आप याद रखना कि सकीन टून से आप ओन्ली वहन लाइट जाओंगे उ नहीं भी रहने छोड़ हो तो किलीन नहीं कर सकते हो तोया मैं हमेशा से लींड करती हूं मतलब राइशा चाहँ हो शांप करती हूं तो मैं ऐसे क्लीन कर लेती हूं साथ以上 सहर सेम बेस को हम लोग 9र इंघ करें इसे ब्लेंड करने के बाद powder से सेट जरूर कर लेंगे वरना फिक रीज पर जाएगी मेरे reception में मैंने अमीत कर्मकर से makeup करवाया था और उन्होंने powder से सेट नहीं किया था मेरी पूरी क्रीज आ गया थी मेरा शादी का makeup and reception का makeup experience मेरा खराब रहा जो कि मैं दुसरे वीडियो में जरूर शेयर करूंगी तो यहां पर मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ आप देख सकते हो और इसके बाद हलका सापको सेट करना है बहुत जादा अगर आप सेट कर दोगे तो कलर जो है वो अच्छे से डिपोजिट नहीं होग सो आपको हलका-फलका सेट करना है ना यहाँ पर मैं आज बहुत जादा कलर फूल आई मेकप करने वाली हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहले हमने यहां पर रानी कलर पिंक का डाक जो शेयड होता है वो लिया है और उसे मैं भी शेप में अपलाई कर रही हूं और आप चाहो तो राउन में भी कर सकते हो लेकिन राउन में उतना जादा अच्छा लूक नहीं आपाता है इसलिए तो यहां पर पिंग अपलाई करने के बाद आप मैं यहां पर पर ले रही हूं आप देख सकते हो ठीक पिंग के ऊपर ही हम पर पल को डिपोजिट करेंगे और अभी सिर्फ डिपोजिट का काम हो रहा है अभी ब्लेंडिंग का काम नहीं हो रहा है आप देख सकते हो और उसके लिए आप एक आप कभी भी डिपोजिट करो तो पैंसिल ब्रश ही यूज करना और ब्लेंडिंग के लिए ब्लेंडिंग करने के लिए ब्लेंडिंग ब्रश लेकिन बेसिक चीज़े आपके पास होनी चाहिए जैसे कि प्राइमर हो गया चाहिए आईशादो ब्रेंड उतना ज्यादा माने नहीं रखता अगर आपको काम अच्छा आता है तो यहां पर मैं बहुत अच्छे से ब्लेंड कर रहे हूं और कलर बहुत जादा क्रीज को मैं ड इसके बाद मैं यहां पर हलका शाब ब्लू कलर अपलाई कर रही हूं आपको आप देख सकते हो ब्लू कलर का बहुत हलका हलका मैं पिक करोंगी और ब्लेंडिंग करते जाऊंगी क्योंकि अगर आप एकदम से रख दोगे तो वह ब्लेंड होना मुस्किल हो जाता है तो मैं करते हुए आप एक चीज़ ध्यान देना पहले मैंने क्रीज लाइन में कलर को डिपोजिट किया और फिर ब्लेंड किया लेकिन जब मैं यहां पर ब्लू कर ले रही हूं तो मैं ब्लेंड करते हुए उसे अपलाई कर रहे हूं तो मेरे बुलने का यह मतलब है जब आप कलर को यह ब्लु कलर डार्क है दिस लिए मैं उसे ब्लेंडिंग करते हुए यहां पर आपलाई कीूं यहां पर मैं यूज करूंगी वाइट बेस यूज करने से आपका जो यू रहोता है आई शाड़ का जो कलर होता अगर बेस के अगर आप वाइड बेस अपलाई करोंगे तो वह जाधा वीजिवल होगा थोड़ा साथ क्यों कि मेरी आदत है जब मेकप करती हूं तो थोड़ा सा सामने आ जाती हूं तो फोकस चेंज हो जाता है तो यहां पर मैंने जूम किया है ताकि आप लोगों को इसली सम और यलो कलर है ओर यहां पर अपलाई कर रही हूं और इनर भी से अब्लाई करूँगी नहीं भी में लास्ट में आप हायलाइटर दे भी सकते हो नहीं भी दे सकते हो बाण मैं यहाँ पर अभी फिलाल औरेंज यलो अपलाई की इसके बाद मैं यहाँ पर यलो से ब्लंड कर रही हूँ तो आपका आई लुक भी ऐसा आ जाएगा नहीं तो आप 19 भी इसका फर्क भी रख सकते हो इसमें कोई इस्यू नहीं है और थोड़ा सा यलो इश दिखाने के लिए मैं इसके उपर ओनली यलो कलर यूज कर रही हूँ आप देख रहे हो कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है क्यों चलते हो वह आपके उपर डिपेंड करता है क्योंकि मेकप का थेओरी तो अलग-अलग है जैसे मोनोक्रमाटिक आई मेकप अलग है अनलोगास आई मेकप अलग है तो यहां पर मैं बहुत कलर फुल आई मेकप करने वाली हूँ ठीक ओरेंज के बाद मैं रेड कलर अपलाई क करेंगे बहुत जल्दी में आपके साथ कलर वील क्लास भी शेयर करोंगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और यहां पर ब्लेंड करोंगी आई मेकप करने में थोड़ा सा मैं ज्यादा टाइम लेती हूं ताकि बहुत अच्छे से आई मेकप हो ठीक रेड के आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकता है बड़ आप स्टेप बैस्टेप वीडियो देखके मेकप करोगे और अभी तो बहुत सुवीदा हो गई आई डमी आ गई है जब हम लोगोंने क्लास किया था तब तो आई डमी जैसा कुछ थाई नहीं अपने उपर ही प्राक्ट प्राक्टिस करो अलग अलग कलर के आपके पास कोई बी कलर का ड्रेस आ जाए कैसी भी इसकीन टोन आजा आप आई मेकप मेप के लिए उतना जाद आपको सोचना ना पड़े यह प्राक्टिस के ऊपर ही डिपेंड करता है तो यहां पर आप देख रहे हो मैं थोड़ा ब्ल तो यह होता है blending बहुत जरूरी है तो फिर से मैं यहां पर ग्रीन कलर अप्लाई कर रही हो और इसके बाद मैं देने वाली हूं पर ग्लीटर से आई मेकप बहुत सब्सक्राइब लगेगा पर आप लोग बताना आप लोगो कैसा लगा एंड रावर के लाए मेरे जो मेक अड ब्लू कलर लिया है और उसे मैं ग्रीन के साथ ब्लेंड कर दे रही हूं क्योंकि ब्लू कलर जो था वो ग्रीन के नीचे है रही ह तो हमें उसे विजीबल करना है ठीक ग्रीन के ऊपर मैं यहां पर ब्लू कलर बहुत धीरे-धीरे करके ब्लेंड कर रही हूं और आप शोच्टे हो कि यह क्या कर रही है मैं तो यहां पर मैं आप जब क्लीन करोगे ठीक इसके नीचे से क्लीन करोगे ताकि हमारा जो आई मेक यहां करने बाद रहե्क हमाता लूब कि अप्लाइब करके लिए से रेड पूरा हाइड हो गया तो आप क्या कर सकते हो ठीक लिटर के ऊपर आप फीर से सेम कलर दोगे तो आपका फीर से पूरा रेड एंड गोल्डन वो दिखने लगेगा तो यह है टेक्निक आप एक बर ट्राइ करना और यहां पर मैं रफली आई में आई लाइनर लगा रह क्योंकि मैं पूरा फेस मेकप करने के बाद आई मेकप को टच देती हूं और उसके बद आयलैश लगाती हूं इसलिए यहां पर मैं रफली आई लाइनर लगा कि चोड़ दोंगी और फेस मेकप के लिए आगे बर जाओंगी तो लाइनर का जल मस्करा यह पूरा आपके करना चाहरे हो और क्लाइंट को आप कैसे चार्ज करोंगे वह भी आपके ओपर डिपेंड करता है आपने जितने के प्रोड़क्स लिए हैं उसके अकॉर्डिंग यह आप चार्ज करोंगे यह देखे मैं यहां पर बीच में आ गई और फिर से फोकस इदर उदर हो गया आइ मैं डीपली घुच जाती हूं मेकप में तो थोड़ा सा आप एज़स्ट कर लेना थोड़ा सा यह लाइट प्रॉबलम हो तो यहां पर आप देख सकते हो पूरा मैंने फेस को क्लीन कर लिया है और अब मैं यहां पर मॉस्टराइजर अपलाई कर रही हूं जो कि है न्यूट मैं यहां पर फोटोस वगेरा नहीं लाइए हूं मैं आपको बताते जा रही हूं मैं लाइं पर यहां यूज चिया और मैं यहां पर मेक आप स्टूडियो का प्राइमर यूज़कर यह मै कप प्राinky के लिए जो बहुत है हो आप लोग कोई बी लेसकते हो और लाइट इशू तो यहां पर अच्छे से मैं ब्रस के हेल्प से ब्लंड कर लूँगे आप चाहे तो हाथ भी यूज़ कर सकते हो लेकिन मैं हाथ थोड़ा अवोइट करती हूं सिफ प्राइमर में मैं फिंगर यूज़ करना जाधा पसंद करती हूं क्यूंकि जब आप प् तो समझ में आये कि कहां कहां प्राइमर लगा और कहां कहां नहीं लगा यहां पर इनके नोज में थोड़ा सा दाक पैचेस था आपने देखा होगा तो इसके लिए मैंने औरंज करेक्टर को नोज में यूज़ किया और अंडर आई में एंड माउथ हेरिया में भी तो आप औरंज करेक्टर को अवाइड कर सकते हो बट जहां आपको दिखे वहां को करना है जैसे कि इनके फेस के अकॉर्डिंग फोरेड में बहुत जादा तैन है क्योंकि यह मॉडल प्रस डांसर भी है बहुत जादा दूप में इनका ना जाना होता है दूप में काम होता प्रस के जाना से मेकप यह बहुत अच्छे से में मेकप लॉंग लास्टिंग वहता है लेकिन ब्लेंडर को वेट करने के बाद आपको अच्छे से उसे पानी बिल्कुल होना चाहिए जैस्ट रिका सब वैट होना चाहिए ए हैं यह यहां पर मैं और यहां पर आलमंड का अ यहां आप देख सकते हो यहां यहां पर आलमंड यूज किया है और अभी इनका स्कीन कलर जो है एक हो जाएगा मिन्स एक ही कलर में पूरा फेस दिखेगा इसके बाद हम फांडेशन अपलाई करेंगे तो सबसे पहला काम आपका यही होता है कि आप फेस के प्रोब्लम्स को हा जैसे कि अचले में तैन है या डाक पैचे जैय या डाक चरकल है या माउथ एरिया डाक डिसकलरेशन है तो उसको आपको एक करना होगा यहां आप देख सकते हो एक हो चुका है यहां पर मेक अपस्टुडियो का ही फांडेशन यूज करेंगा हूं और एक दम स्कीन टोन से मैच करते हो यूज करें हो क्योंकि हालाइटर कंसीलर हम लोग वन शेड लाइट यूज़ करने बाले हैं यह चीज आपको धियांद मेर अजया है जुलता ही आपको फांडेशन अप्लाई करना है क्योंकि जब लोग चांसीलर से हां तो तो आपको वन शेड लाइट हो जाती है क्योंकि यह रूल है जब भी आप कंसीलर यूज करोगे फो हाइलाइटिंग तो आपको वन शेड लाइट ही यूज करना है तो यहां पर मैं मेबलीन एज रिवाइन का यूज कर रही हूं 144 शेड बट यह इनके स्कीन तोन से बिल्कु यह रूज करें लाइट मेरा फेवरेट नहीं कर दो यह रही है इसका जो लुक आता है और तार्ट तो है क्योंकि प्राइस में भी बहुत डिफरेंस है यह आपर 700 में आता है तार्ट का 2700 में आता है जो अच्छे से ब्लंदिंग करने के बाद मैं हाँ पर कंटॉरिंग कर यहां पर यूज करी हूं शुगर का कंटॉरिंग और यह जो कंटॉर है अल्मोस्ट पासेन स्कीन में चला जाता है जो बहुत डACK स्कीन होगा सिर्फ उसमें नहीं जाएगा बढक एटिपर से इसकीन तो पर श्कीन टोन में चला जाता है इसलिए मैं यह यह क्रीम कंटॉर् ब्लेंड करूंगे अब देख सकते हो ब्लेंडर के पीछे से मैं बैक साइड से मैं ब्लेंड कर यहां से नहीं करें यहां पर मैं एक लिक्विट ब्लस ले रही हूं आप कोई भी चिक टिंट वगरा कुछ भी ले सकते हो मैंने यहां पर अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैं यहां पर tinted powder यूज़ कर रही हूँ जो कि इनके skin tone से बिलकुल match कर रहा है आप देख सकते हो skin tone से ना dark होगा ना light होगा अभी जो skin tone है highlighting करने के बाद उसी same powder shade मैं यहां पर use कर रही हूँ और उसको set करने के बाद मैं यहां पर use कर रही हूँ आपका मेक अपका मेक अच्छ सेट हो जाएगा तो ट्रांस्लूसेंट पाउडर यूज़ कर देंगे और इसको यूज़ करने से बहुत फेस हेवी नहीं लगीगा मतलब हेवी फील नहीं होगा और आपका मेक अच्छ सेट हो जाएगा तो ट्रांस्लूसेंट पाउडर बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है त्रांस्लूसेंट पाउडर यूज़ करने से आपका मेक अप बलर दीखने लगता है मिन्स जो स्मूध फिल्टर होता है वो इस पाउडर में लग जाता है आप ऐसा बोल सकते हो इसकी बिल्कुल नहीं करना है और एक्स्ट्रा जो पी प्रोड़क्ट है मैं उसे यहां पर रिमूफ कर रही हूँ जैसे कि आप बहुत जादा वेट मत करो मैं यही सजेस्ट करू करने के लिए तो यहां पर देखो मैं कंटॉर इनका फेस जो उसके अकॉर्डिंग कर रही हो बहुत जादा नहीं करना है और यहां पर मैं आई मैजिक का ही हाइलाइटर और ब्लश पैलेट यूज कर रही हूँ एंड मीडियम मीडियम तो डाक स्किन टोन के लिए हम लोग ब्लश यूज करते हैं अगर मीडियम तो फैर के तरफ स्किन टून जा रहा है तो पीच कलर यूज कर सकते हैं बट मीडियम तो डाक के लिए ऑल्वेस पिंक ही हम यूज करते हैं यहां पर मैं फोरेवर फिफ्टी टू का हाइलाइटर यूज कर रही हूं जो कि अभी मेरा बहुत बहुत जाथा पसंद आ रहा है मुझे फॉरेवर फिफ्टी टू का यह हाइलाइटर आपका लगबग फिफ्टी तक पड़ जाता है लेकिन बैद न्यूज यह है कि यह हाइलाइटर मेरा टूड गया क्योंकि रावर के ला से कोलकाता मैं मेक अप के लिए जाती हू तो मैं गई थी कोलकाता और उसी समय आते वक्त हाइलाइटर टूड गया यह 25 जून के पहले मैंने रिकॉर्ड किया था ठीक मैं कोलकाता निकल गे थी अब मैं एडिट करके आपके लिए यह वीडियो अपलोड कर रही हूँ तो वह आइलेटर टूड गया बट मैंने जैसे तैसे करके सेट कर लिया है यहां पर आप देख सकते हो मैंने यहां पर इन गलोट का जल लाइनर यूस किया है और बहुत अच्छे से वह अब डार्क हो गया है पहले मैंने रफली लाइनर लगाया था उसके बाद मैंने यहा पतले brush की help से मैं इनको एक sharp liner लगा रही हूं क्योंकि एक मराथि लूक है जरूरी नहीं है क्या शार्प लगा बट मुझे च्लास में sharp liner लगना था तो मैं आज शार्प Liner ही यहाँ पर लगा रही हूं इसके बाद मैं यह पर लगा रहे हैं कि लिए मैंने अई मैजीक का इलेश यूज किया है अच्छे से आपको लिप्स्टिक नहीं लगाना है और डिरेक्ट आप मैट लिकुड लिफ्स्टिक सा लाइन नहीं बनाओगे पहले आप क्रीम लिप्स्टिक से लाइन बनाओगे इसके बाद आप अंदर में फील करोगे ताकि आपका जो लिप है उसका शेप अच्छे से बैट जाए एकदम से आप मगर मैट लिप्स्टिक ले लोगे ना थोड़ा भी अगर गरबड हुआ तो आप उसको ठीक नहीं कर पाओगे इ आपको लिक्विड यूज करना है तो यहां पर मैंने कर दिया है एप्लिकेशन और अब मैं यहां पर मेकप को सेट कर रही हूं मेकप फिक्सर से नाव यहां पर हो गया है मेकप लुक कंपलीट अब आप लोग मुझे बताना कि आप लोगों कैसा लगा और यह सब्सक्राइ मुझे सपोर्ट करना एंड शेर जरूर करना तो इस वीडियो में यहीं तक मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में उम्मिद करती हूं कि इस वीडियो से कुछ नो कुछ आपको सीखने को मिला होगा और आपने इस वीडियो को इस मेकप लुक को इंजॉय क्या होगा तो आ